आईए दोस्तों देखते हैं कि फैक्टरी में टोइलेट सीट कैसे बनती है इसके लिए सबसे पहले एक रॉम मेटेरियल तयार किया जाता है सभी रॉम मेटेरियल को एक गड़े के अंदर एक साथ फिगला कर कुछ इस तरह के साचे में इन मेटेरियल को अच्छे तरीके से भर दिया जाता है पाँच घंटे बाद जब उस साचे को खोला जाता है तो वो एक सीट का रूप ले लेती है उसके बाद इन सभी सीट को वही पर एक एक करके पलट दिया जाता है पलटने के बाद इनको काट छाट किया जाता है उसके बाद कुछ इस तरह के तयार हो चुके पलेट को इसके उपर में चिप काया जाता है अब इसे कुछ इस तरह के जगा पर रखकर इसको पेपर से घिस कर साफ करा जाता है लेकिन अधी भी फिनिशिंग का बहुत सारा काम इसमें बाकी है उसके बाद इन सभी सीट्स को एक फारना के उपर रखकर इसको बटी के अंदर 120 डिगरी सेल्सियस में रखा जाता है उसके बाद इसे बाहर निकाल कर मार्केट में सेल के लिए बेज दिया जाता है वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को एक लाइक करके कमेंट बॉक्स में बताओ कि आप कौन सा टोयलेट यूज करते हो